मैं आपके सामने ये बताने के लिए आया हूँ कि कैसे कुछक्र रचकर, कैसे दुर्भावना पूर्ण तरीके से साजिस रचकर इस देश के बेटे दिल्ली के बेटे अर्विंद केजरिवाल को गिरिफतार किया गया है और कितनी बड़ी साजिस है इसका एक एक करके आपके सामने मैं खुलासा करूँगा जो मुख्य मंत्री दिल्ली के दो करोन लोगों के सिच्छा के लिए स्वास्त के लिए बिजली के लिए पानी के लिए माताओं वेहनों को बस की फ्री आत्रा देने के लिए काम कर रहा है उस मुख्य मंत्री को जेल में डालने के पीछे कितनी गहरी और बड़ी साजिस रची गई है इसका एक एक करके आपके सामने खुलासा करूँगा और दूसरी बात ये शराब घोटाला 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 ये शराब घोटाला दुनिया की सबसे बड़ी भार्ती भारति जन। पार्टी ने किया है और इसके अंदर कोई छोटे मुटे लोग सामिल नहीं है इसका भी खुलासा करूँगा अज इसके अंदर कोई छोटे मोटे लोग सामिल नहीं है भारती जनता पार्टी के सीर्स नेत्रत्व के लोग इसमें शामिल है मैं एक एक करके बताता हूँ आपको एक व्यक्ति है मंगुंटा रेड़ी जिसने कुल साथ बयान दिये कुल तीन बयान दिये उसके बेटे रागो मंगुंटा ने साथ बयान दिये बाब बेटे ने मिला के दस बयान दिये और इस दस बयान को पीछे जब उनसे पहले पूछा गया 16 सितंबर को पूछा गया ED के द्वारा पूछा गया कि क्या आप अरविंद केजरिवाल से मिले थे जानते हैं तो उसने उसी बात की सच्चाई को उजागर किया जो बात सच थी उसने कहा हाँ मैं मिला था लेकिन चैरिटेबल टेस्ट की जमीन के मामले में मिला था लेकिन उसके बाद उसके बेते को रागो मंगुन्टा को गिरिफ्तार किया जाता है रागो मंगुन्टा को जेल के अंदर रखा जाता है पांच महीने तक जेल में रखा जाता है और तब वो अपना बयान बदल देता है 16 सितंबर पर पहली बार कारवाई होती है मंगुंटा रेड़ी सांसत पर रेड़ होती है 16 सितंबर 2022 को और 10 फरवरी तक लगातार उसको कहा जाता है बयान दो बयान दो बयान दो केजरिवाल के खिलाफ वो बयान नहीं देता तो 10 फरवरी को उसके बेटे रागो मंगुंटा को गिर्फतार कर लिया जाता है और 10 फरवरी से लेकर 16 जुलाई तक साथ बयान लिये जाते है रागो मंगुंटा के मंगुंटा रेड़ी सांसत के बेटे रागो मंगुंटा के कितने बयान साथ बयान तीन बयान बाप का साथ बयान बेटे का और उन पांच महीनों में जो साथ बयान वो देता है उसमें भी पूछा जाता है छे बयान में अरविंद केजरिवाल को जानते हो अरविंद केजरिवाल ने कोई घोटाला किया है अरविंद केजरिवाल पे कुछ बोलना है उसने का नहीं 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 बिलकुल नहीं लेकिन पांच महीने की जेल के बाद तूट जाता है और सात्मा बयान 16 जुलाई को उसका होता है और वो बदल जाता है वो वही साजिस का हिस्सा बन जाता है पांच महीने के प्रताड़ना के बाद बदल जाता है और अरविंद केजरिवाल के खिलाफ बयान देता है लेकिन हैरानी की बात सबसे ज़्यादा ये है कि ये छे बयान और बाप के दो बयान गायब कर दिये जाते हैं पांच महीने की जेल के दवरान दिये गए बयान एडी कहती है इस पर हमें भरोसा नहीं है और उसको रख लिया अन्रिलाइड अपान डाकुमेंट्स यानि ऐसा बयान जो केद्री वाल के खिलाफ नहीं था उस पर की एडी ने कहा हमें इस पर भरोसा नहीं है हमारे वकीलों ने अदालत में पैरवी की बार बार कहा हमें देखना है वो बयान जो उसने अपनी गिरिफतारी के दोरान दिया और जब हमारे वकीलों को कोट ने आदेश दिया जाओ और देखो वो सारे बयान उनके हो सुड़ गए आपको पता है इनके हो सुड़ गए बाप बेटे के नाव बयानों में कहीं भी अर्विंद केजरिवाल का जिक्र नहीं और बाद में अर्विंद केज्रिवाल का नाम उससे जबरन दबाव बनाकर अर्विंद केज्रिवाल के खिलाप उससे बयान दिलवाया जाता है अब यह मंगुंता रिड्डी और रागों मंगुंता है कौन जिसको एडी ने कहा कि यह शराप का कारोबारी है शराप का घोटालेवाज है इसके हम छापा मारेंगे 16 सितंबर को छापा मारा मैं चाहूंगा यह तस्वीर आप लोग जरूर ध्यान से देखिए यह भारत के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के साथ गलबहियां करते हुए उनसे मिलते हुए यह तस्वीर आप जरूर देखिए यह है मंगुंटा रिड़ी सांसर जिनकी तस्वीर है भारत के प्रधान मंत्री के साथ यह मंगुंटा रिड़ी जिनकी तस्वीर है भारत के प्रधान मंत्री के साथ 16 जुलाई जब यह हमारे खिलाब बयान देता है अर्विंद केजरिवाल और आमाजमी पार्टी को खतम करने की भाजपा के साजिस में सामिल हो जाता है तो 18 जुलाई को इसकी बेल हो जाती है 18 जुलाई को इसकी जमानत हो जाती है आप समझ पा रहे हैं इसनी बड़ी साजिस एक आदमी जिसको खुद E.D. कह रही है यह सराप का घोटाले बाज है उसका क्या रिस्ता है भारत के प्रधान मंत्री के साथ और इतना ही नहीं आज की तारीख में वो T.D.P. से चुनाव लड़ रहा है और भारत के प्रधान मंत्री की तस्वीर लगा कर जनता से वोट मांग रहा है मैं चाहता हूं वो भी आप दिखाईए इसको T.D.P. का टिकट मिला हुआ है भारत के प्रधान मंत्री की तस्वीर लगा कर वोट मांग रहा है जिसको भाजपा कहती है घोटाले बाज़े ये जिसको कहती है E.D. कि हम इस पर कारवाई करेंगे हम इसको ग्रिफतार करेंगे हम इसको जेल में डालेंगे जब उसने केजरीवाल के खिलाब बयान दे दिया तो वो नरेंद्र मोदी जी की तस्वीर लगा कर जनता से वोट मांग रहा है भारत के लोग तंत्र में ये इसकेस की सच्चाई देश के लोगों जान लो आपके नेतारविंद केजरीवाल के खिलाफ जो व्यक्ति बयान देता है ये है और जो बयान छिपा लिया जाता है एडी के द्वारा हमारे वकीलों के दबाव में कोट के आदेश के बाद जब वो बयान देखते हैं जाकर एडी के दफ्तर पर जिसको अन्रेलाइट डाकुमेंट में एडी ने रखा आयाने कि ऐसा डाकुमेंट जिस पर भरोसा नहीं है शुर्वाति सारे बयान जिस पर भरोसा नहीं है वो बयान जो उसने सही-सही बताया था उस पर कह दिया हम इस पर भरे उसा ने उसको छुपा लिया बोले छुप जाओ बेटा अब इसमें एक और साथ ये है मंगुंता रिड़ी सांसत और ये है भारत के प्रदान मंत्री के साथ उनकी तस्वीर और ये है वो चुनाव प्रचार कर रहा है टीडीपी से चुनाव लड़ रहा है और ये है भारत का प्रदान मंत्री इस पोटो में सब से उपर उनकी तस्वीर है वोट मांग रहे हैं कि मोदी जी के नाम पर हमको वोट दे दीजे अब मैं आता हूँ कि सराब घोटाला भारती जनता पार्टी ने कैसे किया अब एक सक्स आता है सराब का कारोबारी जिसको कहती भारती जनता पार्टी घोटाले बाज है घोटाले बाज है घोटाले बाज है सरद रेड़ी सरद रेड़ी के घर पे 9 नवंबर को च्छापा होता है 2022 में 9 नवंबर 2022 को च्छापा होता है और 9 नवंबर दोहजार च्छापे के बाद इससे पूछा जाता है केजरीवाल जी के बारे में यह साफ साफ मना कर देता है कहता है मैं अर्विंद केजरीवाल को जानता ही नहीं उनसे मिला नहीं उनसे मेरा कोई लेना देना नहीं और इसके कुल बारह बयान होते हैं बारह बयान ध्यान से सुनियेगा इसको बहुत जरूरी है जानना जरूरी है कि दिल्ली के मुक्त मंतरी के खिलाफ कितनी बड़ी साजिस करके उनको गरिफतार किया गया नव नवंबर से लेकर इस से पूस्ट ताज के दौरान इसको जो भी दबाव बनाया गया इसने मना किया फिर इसकी दस नवंबर को गरिफतारी हो जाती है दस नवंबर को गिरिफतारी हो जाती है और दस नवंबर की गिरिफतारी के बाद इसने कुल पचीस अपरैल तक यानि की छे महीने इसको जेल में रखा गया इससे बार बार कहा गया बयान दो केजरी वाल के खिलाब बयान दो केजरी वाल के खिलाब इसने नहीं दिया बारा बयान इसने कुल दिया और छे महीने के बाद जब इससे कहा गया बयान दो वरना जिन्दगी जेल में सड़ जाएगी बयान दो वरना जिन्दगी जेल में सड़ जाएगी अब वो कोई संजय सिंग तो है नहीं उस सगर रेड़ी है टूड़ गया 25 अपरेल को उसने केजरीवाल के खिलाब बयान दिया अब हमारे वकील फिर परेशान हुए कि जिस वेक्ति ने केजरीवाल के खिलाब बयान दिया है उसके 10 बयान को अन्रेलाइड डाकुमेंट में एडी ने क्यों डाल दिया उन्होंने फिर कोट में अप्लीकेशन लगाई जाच के आदेस मिले हमारे वकील गए उन्होंने देखा एडी के दफ्तर में जाच के आदेस मिले वकील गए उन्होंने देखा सारे दस के दस बयान पढ़े के वकीलों के हो सुल गए दस बयानों में केज्रिवाल का नाम नहीं ah हूँ अरूर दस बयान जो केज्रिवाल के खिलाफ नहीं थे उस पे इडिन का इस पे भरोसा नहीं भरोसा नहीं भरोसा नहीं हो पयाता है और जैसे ही उसने 25 अप्रैल को мен कि अर्विने के इज्रिवाल के खिलाब बयान दिया उसकी बेल हो जाती है उसकी बेल हो जाती है अब इस सरद रेड़ी जिसको भारती जनता पार्टी कहती है यह सराप का घोटाले बाज है यह सरद रेड़ी जिसको भारती जनता पार्टी कहती है सराप का बहुत बड़ा घोटाले बाज व्यक्ति है इडी कहती है सराप का घोटाले बाज है उसको गरिपतार करती है छे माईने जेल में रखती है केजरीवाल के खिलाब बयान लेने के लिए बार बार कहती है दस बार वो कहता नहीं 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 केजरीवाल से कोई बतलब और रिस्ता नहीं दस बयान के बाद जब तूट गया और इसने केजरीवाल के खिलाब बयान दे दिया छे महीने की जेल के बाद इसको बेल हो जाती है यह सरद रेड़ी कौन है असली घोटाला सुरू हुआ एडी के जाच के बाद भारती जंता पार्ती का शराब घोटाला और पहली पेशगी और नजराना भाजपाईयों को कब पहुंचा पांच करोण रुपए का पांच करोण रुपए का पंद्रा नवंबर को पहली पेशगी और नजराना पांच करोण का पहुंचा और पुल 55 करोंड रुपय की रिश्वत जिसको kingpin बताते थे kingpin सरद रेडडी। उस kingpin ने 55 करूंड रुपय की रिश्वत भारती जनता पार्टी को दी 55 करोंड रुपय को मनी ट्रेल तो खुले आम मिल गया। और वो मनी ट्रेल भी ऐसे पता नहीं चला, भारत के सर्वोच्च न्यायले की किर्पा से पता चला जब उन्होंने का दिखाओ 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 तो 21 मार्च को साम को 6 बच के 50 मिनट पे मजबूरी में सारे डिटेल डालने पड़े वेबसाइट पे बताना पड़ा कि यह सरद रेड़ी है सराब का घोटाले बाज किंग पिंज इसको कह रही थी एडी और जैसे ही 6 बच के 50 मिनट पे भारती जनता पार्टी के सराब घोटाले का खुलासा हो जाता है साथ बच के 14 मिनट पर मुख्यमंत्री के दफ्तर पे मुख्यमंत्री के घर पे छापा पड़ गयाता है क्योंकि आप मीडिया में चर्चा करते हैं आम आदमी पार्टी मुद्दा उठाती कि बई शराब का घोटाला तो बीजेपी ने किया है कीस मार्च को सामको छे बच के 50 मिनट पर इसका खुलासा हो जाता है 55 करोड रुपए की रिशुष्वत भाजपाने लिए इस बात का खुलासा हो जाता है उस खबर से ध्यान हटाना है जनता का ध्यान भटकाना है पहुंच गया के जरीवाल के धर और साथ बच के छोदा मि का गया एडी के अधिकारियों को जाँ जल्दी वरना तो हमारा घोटाला खुल गया है तो बड़ा गडबर हो जाएगा और धाई घंटे की पूस्ताच में जो दस सम्मन दे रही थी इडी और हम जैरे थे आम आदम पार्टी को एक खतम करना चाहते। एंधिन केज़िवाल को गरिफ्सार करना चाहते हैं, वह बात सचनिक ली और आर्विन केज़िवाली को दो घंटे की पूस्ताच के बाद ग्रेफ्स्तार करें गिरुए गा